Hello guys, welcome back new video. मैं दिखा रही हूँ आपके लिए ब्लॉग। तो ब्लॉग आप सोच रहे होंगे कहाँ का है, तो ये गाइस कानपुर का है ब्लॉग है। ये कानपुर कैलाश मंदिर का है। जो आप देख सकते हैं कि कैलाश मंदिर में आज बिजली बहुत ही तेज़ कड़की थी और बिजली के कड़कने से आप देख सकते हैं कि भोले बाबा ने अपने त्रिशूल पर बिजली को ले लिया था और सारे भक्तों को बचा लिया था। सारे भक्त वहाँ पर पूजा कर रहे थे मंदिर के अंदर, तो वहाँ पर उनके लिए कोई भी किसी प्रकार की हानि नहीं हुई। और आप गाइस देख सकते हैं कि लाइट चली गई है और लाइट पूरे मंदिर में नहीं है, बिल्कुल भी अंधेरा है। और ये सात बजे का टाइम है और मैं सात बजे शूट कर रही हूँ। गाइस आप देख सकते हैं कि ये भोले बाबा की जो चोटी है, चोटी के ऊपर जो त्रिशूल बना हुआ था और उस त्रिशूल टूट गया है। आसपास की जो दीवारें हैं वो भी दरार आ गई हैं, पूरा चोटी काली हो गई है। और बिजली कड़कने से गाइस बहुत ही ज़्यादा नुकसान तो नहीं हुआ है भोले बाबा की कृपा से, बस लाइट आसपास के घरों में चली गई है और मंदिर में जो पंखे वगैरह लाइटिंग वगैरह है वो भी चली गई है। मंदिर के अंदर भी इन्वर्टर है, वो भी सुबह से लाइट नहीं आ रही है, तो आप देख सकते हैं कि बिल्कुल अंधेरा है। तो इस तरीके से गाइस आप देख सकते हैं कि आज जो सुबह बरसात हुई थी। सो गाइस आज ग्यारह दो हज़ार चौबीस है डेट और थर्सडे है और कैलाश मंदिर में आप देख सकते हैं कि कितनी भक्तों की भीड़ लगी हुई है और सारे भक्त आज देखने आए हैं। सुबह से बहुत ही ज़्यादा भीड़ रही है। तो ये भोले बाबा का मंदिर है, जो प्राचीन मंदिर है गाइस, आप कैलाश मंदिर जो आप देख सकते हैं। मैं बाबा के दर्शन करा रही हूँ। तो ये भोले बाबा जो गेट बना हुआ है, भोले बाबा की कितनी बड़ी मूर्ति है, पूरे कानपुर में सबसे बड़ी मूर्ति है जो आप दर्शन कर सकते हैं भोले बाबा के। तो इतनी बड़ी मूर्ति जो है, जो गेट के अंदर से जो गई है, तो गेट के अंदर से जाने के लिए गाइस कितनी प्रॉब्लम हुई होगी। तो ये मंत्रों की शक्ति से एक छोटे से गेट से इतनी बड़ी मूर्ति अंदर विराजमान हुई है। बाबा भोलेनाथ साक्षात वहाँ पर प्रकट हुए हैं। तो भोले बाबा का ये प्राचीन मंदिर है और ये बहुत ही सच्चा मंदिर है। यहाँ पर सारे भक्त पूजा करने आते हैं और यहाँ पर जो भी मुरादें मांगो वो सब भोले बाबा पूरी करते हैं। तो आज भोले बाबा ने सभी भक्तों की जान भी बचाई है और भोले बाबा बहुत ही सच्चे, बहुत ही दयालु हैं। बाबा तो दयालु हैं ही, वो तो सभी के दिल दयालु हैं और सभी के दिल की मनोकामना पूरी करते हैं। तो गाइस आप देख सकते हैं कि भोले बाबा की कितनी बड़ी विशाल मूर्ति, सबसे यूपी में आप देख सकते हैं कहीं भी इतनी बड़ी मूर्ति आपको भोले बाबा की नहीं मिलेगी। तो ये त्रिशूल है भोले बाबा का, जो मैं प्रणाम कर रही हूँ भोले बाबा को। और भोले बाबा का बहुत बहुत आशीर्वाद है जो भोले बाबा ने बहुत ही सभी भक्तों की रक्षा करी है। और इस तरीके से आप देख सकते हैं कि भोले बाबा का जो प्राचीन मंदिर है वो यहाँ पर ये मूर्ति बनी हुई है जो। तो इस तरीके से आप गाइस देख सकते हैं कि मेरे भोले बाबा कितने महान हैं, कितने विशाल हैं और कितने अच्छे हैं, कितने सुंदर हैं, मूर्ति कितनी सुंदर है। तो ये बहुत ही प्रतिमा बहुत ही ज़्यादा अच्छी है और आप इस तरीके से आप साक्षात मेरे भोले बाबा के दर्शन कर पा रहे हैं। तो गाइस अगर आपको भोले बाबा के दर्शन करना हो तो आप कानपुर में कैलाश मंदिर में आप इस तरीके से दर्शन कर सकते हैं भोले बाबा के। और भोले बाबा सभी के दिल की मनोकामना पूरी करते हैं और आपके भी दिल की मनोकामना पूरी करेंगे भोले बाबा।
और आप देख सकते हैं गैस भोले बाबा ने आज अपने भक्तों की कितनी रक्षा करी है और मैं पूरा ब्लॉग दिखा रही हूँ। आप इस तरीके से आप गाइस देख सकते हैं कि यहाँ भक्त लोग कितने पूजा और श्रद्धा कितनी बढ़ गई है बाबा के लिए तो कुछ दिल में और भी ज़्यादा बढ़ गई है क्योंकि भोले बाबा ने आज कितने भक्तों के लिए बचाया है आज। और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो आसपास के मोहल्ले के में जो घर बने हुए हैं, उनकी भी सबकी लाइटिंग चली गई है और भोले बाबा के मंदिर में अभी इन्वर्टर से लाइट जल रही है तो ये लाइट इन्वर्टर से है। तो भोले बाबा की इतनी विशाल बड़ी मूर्ति और बहुत ही सुंदर है। तो इस तरीके से मैं पूरे मंदिर का लोकेशन आपको दिखा रही हूँ गाइज़। आप देख सकते हैं कि ये भोले बाबा का जो गेट है, अंदर भोले बाबा यहाँ से विराजमान हुए हैं अंदर। तो यहाँ पर भोले बाबा साक्षात प्रकट हुए हैं और भोले बाबा की ये यहाँ से पैकड़ियाँ हैं जो अंदर जाते हैं भोले बाबा के दर्शन करने के लिए। कितनी बड़ी मूर्ति है, आप दर्शन कर पा रहे होंगे गाइस। मेरे भोले बाबा बहुत ही दयालु हैं, बहुत ही सच्चे हैं। तो भोले बाबा ने आज आप देख सकते हैं कि भोले बाबा ने कितनी रक्षा करी है और बिजली इतनी तेज़ कड़की थी कि बिजली की कड़कड़ाहट से लोगों का दिल दहल गया था और इस बिजली की कड़कड़ाहट से सारी लाइटिंग चली गई है। ये है मेरे भोले बाबा का विशाल कैलाश मंदिर। इस तरीके से ऐसा आप दर्शन कर सकते हैं और ये बहुत ही प्राचीन मंदिर है, सच्चा मंदिर है। यहाँ पर सारे भक्त आते हैं और अपने दिल की मुरादें पाते हैं और जो भी दिल में श्रद्धा होती है उसी भाव से आते हैं और बाबा सब पूरी करते हैं। बाबा हमारे बड़े दयालु हैं और सभी पर कृपा करते हैं। इस तरीके से आप देख सकते हैं गाइस कानपुर का बहुत ही विशाल बड़ा कैलाश मंदिर जो यहाँ पर सारे भक्तों का तांता लगा हुआ है और सभी दर्शन के लिए सारे श्रद्धालु आ रहे हैं। तो गाइस अब रात हो गई है और रात में भी मैं चोटी पर आपको दिखा रही हूँ कि बिल्कुल गुम्बद बिल्कुल काला हो गया है, त्रिशूल टूट गया है और जो यहाँ पर ऊपर से जो ईंटें पत्थर जो सुबह साढ़े छः बजे करीब बिजली कड़की थी तो यहाँ पर सारे पत्थर गिर गए थे, लेकिन किसी भक्त के ऊपर नहीं गिरा था। मंदिर में लोग भक्त पूजा कर रहे थे तो भक्त के ऊपर कोई किसी प्रकार का नुकसान नहीं हुआ है और इस तरीके से और सभी भक्तों ने पूजा करी है। आज सारा ही दिन यहाँ पर आए। और ये काली जी का मंदिर है गाइस, काली जी का प्राचीन मंदिर और ये काली माता है मेरी। तो ये सभी के दिल की मुरादें पूरी करने वाली हैं। आप काली जी की आप विशाल प्रतिमा को देख पा रहे होंगे, कितनी विशाल प्रतिमा है। तो ये प्राचीन मंदिर काली जी का है और काली जी में आप पूरे कानपुर में या पूरे यूपी में भी आप इतनी बड़ी मूर्ति प्रतिमा आप नहीं देख पाएँगे कि कितनी सुंदर और इतनी बड़ी। तो ये काली देवी जी का जो मंदिर है ये बहुत ही प्राचीन है, कैलाश मंदिर के जस्ट पास में है। तो ये काली जी का प्राचीन बड़ा बहुत ही सुंदर भव्य मंदिर है। यहाँ पर नवरात्रि में बहुत ही ज़्यादा भीड़ होती है भक्तों की। माता रानी सबके दिल की मुरादें पूरी करती हैं। तो गाइस आप काली माता के साक्षात दर्शन करिएगा और बहुत ही सबके दिल की मुरादें पूरी करती हैं माता। माता रानी बहुत ही सच्ची देवी है माँ। माँ तो जगत की जननी है माँ। माँ कृपालु है, बड़ी दयालु है। बाबा बड़े दयालु हैं और मेरी माता भी बड़ी दयालु हैं। इस तरीके से आप काली माता के दर्शन कर पा रहे हैं गाइस। ये आप विशाल काली जी की मूर्ति है, बहुत ही बड़ी मूर्ति है और भोले बाबा के पैर रखी हुई हैं और नीचे भोले बाबा लेटे हुए हैं। काली जी की विशाल प्रतिमा है, ये भव्य प्रतिमा है और इस तरीके से आप देख सकते हैं गाइस काली जी का विशाल मंदिर बहुत ही सुंदर, बहुत ही प्यारा और बहुत ही प्राचीन मंदिर है, बहुत ही सुंदर है। इस तरीके से आप लोग भी गाइस कभी आइएगा और कानपुर में काली जी के दर्शन कीजिएगा। तो ये गाइस मेरी माता रानी का काली देवी जी का मंदिर है और इसे काली मंदिर के नाम से प्रसिद्ध है। सो गाइस आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर नए हैं मेरे चैनल को देख रहे हैं तो सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और इस तरीके से आप ऐसे भोले बाबा का मंदिर है काली जी में तो भोले बाबा के मंदिर में भी सभी लोग माथा टेकते हैं, पूजा करते हैं और सारे भोले बाबा दिल की मुरादें पूरी करते हैं। और कौन से जगह से देख रहे हैं, कौन से शहर से देख रहे हैं गाइस मेरी वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो कमेंट में बताइएगा। जय श्री गणेश जी की जय। तो ये गणेश जी की प्रतिमा है, बहुत ही सुंदर, बहुत ही प्यारी, बहुत ही बढ़िया मंदिर है, प्राचीन मंदिर है गाइस ये भोले बाबा का। और ये मेरी गौरा माता है और ये शिव परिवार है, ब्रह्मा जी हैं और यहाँ पर ये आप देख सकते हैं कि भगवान सारे विराजमान है मेरे। तो इस तरीके से गाइस आप कौन से शहर से देख रहे हैं तो आप बताइएगा कमेंट में। वीडियो और अगर अच्छी लगी हो तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इसी तरीके से आप मेरी नई नई वीडियो आप देखिएगा और मेरे भोले बाबा को प्रणाम कीजिएगा। इस तरीके से गाइस आप इस तो ये गाइस काली जी का मंदिर विशाल मंदिर है और काली जी की दूसरी तरफ़ भोले बाबा का विशाल मंदिर है। यहाँ पर गाइस आप देख सकते हैं बकरी की बलि दी जाती है। तो काली जी का मंदिर बहुत ही प्रसिद्ध, बहुत ही प्राचीन और बहुत ही सुंदर भव्य बना हुआ है और मेरी माता रानी सभी के दिल की मुरादें पूरी करती हैं और इस तरीके से आप काली जी के दर्शन कीजिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा और इसी तरीके से जय बाबा की, जय बाबा भोलेनाथ की, जय काली मैया की। तो गाइस इस तरीके से आप दर्शन कीजिएगा और यहाँ पर माता रानी सभी की दिल की मुरादें पूरी करती हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय बाबा की, जय बाबा की, जय माता की।